नमस्कार, आप सभी साथियों का HBN 24 news में स्वागत करता हूं। लाइक एंड शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। जी आदमपुर के अंदर आज खड़गे जी पहुंचे हैं, हुड्डा जी पहुंचे हैं, रैली हो चुकी है और ऐसे में एक बहुत बड़ा बदलाव कल सट्टा बाजार के अंदर हो सकता है, क्योंकि सट्टा बाजार के अंदर अभी तक मुकाबला बराबरी का है। और जैसे कि मोदी जी की रैली के बाद कांग्रेस की एक रैली होना अपने आप में तय करता है कि कांग्रेस पार्टी आदमपुर की सीट एक सुनिश्चित कर चुकी है या आदमपुर की सीट कांग्रेस पार्टी अपने पलड़े में ले चुकी है। जी हाँ, बड़े बड़े नेता राष्ट्रीय अध्यक्ष तक अगर यहाँ पहुंचे हैं तो इसका मतलब है कि आने वाले दौर कांग्रेस का आदमपुर के अंदर होने वाला है। और रैली के अंदर तो जन समर्थन देखने को मिला। मेरी खास कल रैली के अंदर नजर थी बैकवर्ड पर। जी हाँ, मैंने बैकवर्ड की नब्ज को टटोलना शुरू किया तो आदमपुर के अंदर रैली के अंदर इतने बैकवर्ड के लोग पहुंच रहे हैं, बैकवर्ड यानी ओबीसी समुदाय के, शेड्यूल कास्ट के। तो उस चीज को देखते हुए यही लगता है कि चंद्र प्रकाश की तरफ बैकवर्ड का अच्छा रुझान है, चंद्र प्रकाश की तरफ बैकवर्ड का, ओबीसी का बहुत ज्यादा रुझान है और एससी का रुझान भी ऐसा नहीं है कि आज रैली के अंदर जो भीड़ थी, भीड़ के अंदर जो लोग थे, ओबीसी एक एससी का एक अच्छा रुझान या एक अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है। और ये भी नहीं, वो पूछने पर कहते हैं कि हम सदा से सदा से चौधरी भजनलाल जी परिवार के साथ रहे हैं, लेकिन आज चंद्र प्रकाश के कारण, एक बैकवर्ड नेता के कांग्रेस पार्टी में आने के कारण हम इनकी तरफ आ रहे हैं। यानी साफ साफ कहेंगे कि अगर पंद्रह हजार बैकवर्ड भी चंद्र प्रकाश की तरफ आते हैं तो कुलदीप बिश्नोई के लिए स्थिति यहाँ पर हालात खराब है और खराब हो भी चुके हैं, क्योंकि इतने बैकवर्ड इनके पक्ष में आ चुके हैं। अब ओबीसी और एससी के बैकवर्ड के वोट धीरे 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 आ रहे हैं। अगर फिलहाल की पोजीशन मेरे को देखी जाए तो बीस हजार के आसपास वोट ट्रांसफर हो चुके हैं, जिसके कारण चार हजार वोट चौधरी कुलदीप बिश्नोई फिलहाल माइनस में चल रहे हैं। जी हाँ, सट्टा बाजार के अंदर भी मैंने रिपोर्ट भेज दी है, चार हजार आज सट्टा बाजार के अंदर अच्छा रेट आप मिल सकता है। यहाँ से सट्टा बाजार के अंदर चंद्र प्रकाश आगे भी आ सकते हैं। कल सुबह की रिपोर्ट आएगी, क्योंकि मोदी जी की रैली का इफेक्ट जरूर देखने को मिला था। मोदी जी की रैली के बाद ओबीसी वर्ग थोड़ा सा कंफ्यूज था, और लेकिन अब खड़गे जो एक दलित समुदाय से हैं और उदयभान जी, चौधरी उदयभान जी भी एक दलित समुदाय से, दो बड़े नेता या दो बड़े दलित समुदाय के नेता। अब आप देखिए बीजेपी में ना तो राष्ट्रीय स्तर पर और ना ही हरियाणा स्तर पर कोई भी दलित समुदाय का नेता नहीं है, किसी भी दलित समुदाय के पास बड़ा पद नहीं है। और कांग्रेस पार्टी को देखिए, राष्ट्रीय स्तर पर चौधरी खड़गे जी को राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाया है, एक दलित समुदाय के नेता है। हरियाणा में चौधरी उदयभान एक दलित समुदाय के नेता को अध्यक्ष बनाया, लेकिन भाजपा ने कुछ नहीं बनाया। जी हाँ, एक बात जरूर है, भाजपा ने पहली बार सीएम सैनी को बनाकर एक ओबीसी समुदाय के सैनी को बनाया, वो भी जुमला दिया है जनता को छह महीने का। चलिए इस पर ज्यादा डिटेल नहीं जाने चाहेंगे कि भाजपा के बड़े बड़े पदों पर जिस प्रकार से बड़े बड़े नेता कब्जे करे, आप उनकी देखिए, वो जर्नल के नेता है, कोई ब्राह्मण है, कोई जाट है, कोई वैश्य है, कोई बनिया है, यानी दलित समुदाय को भाजपा में भी दबाया गया है। क्योंकि मैंने काफी बार सुना है भाजपा के बड़े-बड़े नेता कहते हैं कि दलितों की आवाज को कांग्रेस में दबाया जाता है। अगर ऐसा है तो खड़गे जी क्यों है राष्ट्रीय अध्यक्ष, उदयभान जी क्यों है हरियाणा कांग्रेस के अध्यक्ष? मैं ऐसा नहीं मानता कि कांग्रेस आवाज दबाती है, दलितों की आवाज को कांग्रेस उठाती है। और यही रीजन है कि आदमपुर जैसे क्षेत्र में दलित वोट बैंक को बटोरने के लिए खड़गे जी पहुंचे, उदयभान जी पहुंचे और 4000 आज कांग्रेस की रैली के बाद 4000 की लीड के साथ कांग्रेस पार्टी आगे है और धीरे धीरे आने वाले दो दिनों के अंदर ये लीड 10,000 तक भी जा सकती है। लेकिन फिलहाल मौजूदा समय रैली के अंदर जिस प्रकार का समर्थन मिला उस चीज को देखते हुए 10,000 वोटों से चंद्र प्रकाश आगे जा सकते हैं, लेकिन फिलहाल मौजूदा पोजीशन में 4000 वोटों की लीड के साथ चंद्र प्रकाश आगे चल रहे हैं। यही आज की फिलहाल की रिपोर्ट है आदमपुर सीट की। नब्जे टटोलता हूं और सबसे बड़ा कारण इसका पीछे का कारण मैं आपको बताता हूं। मोदी की जी की रैली से थोड़ा प्रभाव पड़ा था, लेकिन उसके बाद में चौधरी कुलदीप बिश्नोई की एक भी रैली ना होना, भाजपा के किसी बड़े नेता का आदमपुर के अंदर ना पहुंचना, भाजपा की बड़े से बड़े नेता का साथ छोड़ देना। अब आप देखिए बाई इलेक्शन के अंदर जब भाजपा को जरूरत थी तब बड़े से बड़े नेता चौधरी भव्य बिश्नोई के सपोर्ट में रैली की, जनसभा की पहुंचे, लेकिन आज क्या एक भी रैली हुई है? क्या एक भी जनसभा हुई है? क्या एक भी भाजपा का नेता कोई प्रचार करने पहुंचा है भव्य बिश्नोई के समर्थन में? तो भव्य बिश्नोई कहां से भाजपा के नेता होगा? भाजपा को खुद लग रहा है कि भव्य बिश्नोई हार गए तो ये खुद कांग्रेस में चले जाएंगे, यानी भाजपा अब साथ छोड़ चुकी है नेताओं का। हालांकि मोदी जी ने रैलियां की, लेकिन मोदी जी की रैली एक राष्ट्रीय स्तर पर 23 सीटों को कवर किया। मोदी जी देश के प्रधानमंत्री है, प्रधानमंत्री को कौन सुनना पसंद नहीं करता। प्रधानमंत्री को सुनने हजारों कांग्रेसी भी पहुंचे थे, जो कांग्रेस को वोट देते हैं वो भी प्रधानमंत्री को सुनने गए थे। तो रैली की भीड़ से कोई अंदाजा नहीं लगाया जा सकता। लेकिन कांग्रेस ने जिस प्रकार से एक ओबीसी कैंडिडेट को उतारा है, उसके, उसके बाद दलित समुदाय के कांग्रेस के बड़े नेता रैलियां कर रहे हैं, एक बहुत बड़ा वोट बैंक मार्जिन टूटा है। किसका टूटा है? कुलदीप बिश्नोई का या भाजपा का टूटा है और ट्रांसफर हो चुका है कांग्रेस पार्टी में। फिलहाल के आंकड़े 4000 वोटों से चंद्र प्रकाश जीत रहे हैं। अब आने वाले समय में क्या होगा वो भी आपको देते रहेंगे रिपोर्ट। बने रहिएगा HBN 24 news के साथ, लाइक एंड शेयर कीजिए। जय हिंद साथियों।